नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका एक बार फिर से Dpsharma सर के Youtube channel पर। कला व संस्कृति के चित्रकला के अंतर्गत अपनों ने लास्ट मेवाड़ कंप्लीट कर लिया। मेवाड़ के बाद में अपनों ने मारवाड़ स्कूल कर रखा था स्टार्ट, और मारवाड़ स्कूल में आज अपनों ने एक चित्र शैली करनी है। एक चित्र शैली का क्या नाम है उसका? बीकानेर चित्र शैली। कौन सी? बीकानेर चित्र शैली। राजस्थान की एक प्रसिद्ध चित्र शैली बीकानेर चित्र शैली राजस्थान में नहीं पूरे के पूरे विश्व के अंदर इसकी ख्याति है बीकानेर चित्र शैली की। बीकानेर चित्र शैली का प्रारंभ किसके द्वारा किया गया या बीकानेर साम्राज्य की स्थापना, बात करते हैं इस शैली पर प्रभाव की कहीं ना कहीं। बीकानेर साम्राज्य राव बीका द्वारा बसाया गया। राव बीका राव जोधा के पांचवें पुत्र थे। राव बीका राव किसके? जोधा के। जोधपुर जो नगर के अपने बात कर सकते हैं, महाराजा राव जोधा के पांचवें पुत्र थे जोधपुर के, ठीक है। बीका जोधपुर साम्राज्य में एक राजा हुआ करते थे, कौन? राव जोधा। राव जोधा के पांचवी संतान राव बीका, और राव बीका के समय के बाद में स्टार्ट हुई अपने बीकानेर शैली। आज बीकानेर शैली के दो प्रमुख चित्र की बात करें तो एक तो आपकी कला आती है, कौन सी कला? उस्ता कला। कौन सी कला? उस्ता कला। और नंबर दो आपकी एक कला आती है मथेरन कला। कौन सी कला? मथेरन कला। दोस्तों इस उस्ता कला को मुनवती कला भी कहा जाता है। उस्ता कला होती क्या है? उस्ता कला ऊंट के खाल पर, जो अपने पारदर्शी खाल पर नक्काशी की जो व्यवस्था की जाती है, जो चित्र अंकित किए जाते हैं, वो अपने कौन सी कला? उस्ता कला। प्रारंभ में ये सिर्फ ऊंट की खाल पर ही किए जाते थे, उसके बाद में क्या हुआ, ये अलग अलग महलों के अंदर भी इसका प्रभाव देखने को मिलता है। उस्ता कला के लिए प्रसिद्ध है बीकानेर का एक परिवार, उस परिवार का क्या नाम है? उस्ता परिवार। कौन सा परिवार है? उस्ता परिवार। और मथेरन कला के लिए फेमस है एक जैन परिवार, जैन मथेरन परिवार। मथेरन कला क्या होती है? मथेरन कला दीवारों पर बनाए गए भित्ति चित्र जो होती है, जो दीवार पर बनाए जाते हैं उन्हें भित्ति चित्र बोला जाता है। जो चित्र देवी देवताओं के उन पर रंगीन रंगों से अंकन किया जाता है वो आपकी मथेरन कला कहलाती है। इस उस्ता कला का, इस उस्ता कला के प्रमुख चित्रकारों की या कुछ ऐसी बात करें तो प्रमुख चित्रकार उस्ता कला के अपने जो जिन्होंने इनको लोकप्रिय लोकप्रिय बनाया, इसको विश्व में प्रसिद्ध किया, उनका नाम मिलता है आपका हिसामुद्दीन उस्ता। क्या नाम मिलता है? हिसामुद्दीन उस्ता। और इस उस्ता कला का जो प्रारंभ काल और एक स्वर्ण काल, इस उस्ता कला का प्रारंभ काल और एक स्वर्ण काल, दो चीजें आपने ध्यान में रखनी है, दो बातें आपने ध्यान में रखनी है। दोनों बातों में नंबर एक पर आपने याद रखना है प्रारंभ काल। प्रारंभ काल राजा राय सिंह का समय। प्रारंभ काल किसका समय? राय सिंह का समय। और जो गोल्डन टाइम है, स्वर्ण काल है, वो माना जाता है अपना अनूप सिंह के समय, महाराजा अनूप सिंह के समय इसका क्या माना जाता है? बीकानेर शैली का स्वर्ण काल। आज बीकानेर शैली के प्रमुख उस्ता शैली भी कहते हैं। बीकानेर चित्र शैली के अंदर उस्ता कला का प्रभाव, उस्ता कला की आपको नमूने देखनी हो तो बीकानेर के अंदर एक दुर्ग बना हुआ है। सबसे पहले उस दुर्ग का क्या नाम है? जूनागढ़ दुर्ग। क्या नाम है उसका? जूनागढ़ दुर्ग। जूनागढ़ दुर्ग के अंदर आपको अलग अलग महल मिलेंगे, अनूप महल मिलेगा, लाल महल मिलेगा। भांडा साहब का जो जैन मंदिर है बीकानेर के अंदर, वो उनका वहां पर भी आपको इस शैली का चित्रण देखने को मिलेगा। इस चित्र शैली को आगे बढ़ाने के लिए अनेक प्रयास किए गए। आज कहीं ना कहीं ये राजस्थान में, भारत में, पूरे विश्व में एक फेमस कलाकृति है उस्ता कला। आपने देखा होगा स्थान विशेष के अंदर ऊंटों के जो बालों को काटकर कैसे न कैसे डिजाइन बनाए जाते हैं फूल पत्तियों के, वो आपका उस्ता कला। और इसकी एक स्पेशल बात और है, ये जो चित्रकार है, ये जो चितेरे थे इस कला के, वो अपने चित्रों के अंदर जो भी उस्ता कला के अंदर अपना नाम व तारीख, नाम व दिनांक अंकित किया करते थे इस उस्ता कला के अंदर। उस्ता कला का प्रारंभ किसका समय माना जाता है? राय सिंह का समय। इसका स्वर्ण काल किसका समय माना जाता है? अनूप सिंह का समय। स्वर्ण काल किसका समय है? अनूप सिंह का समय। और उस्ता कला के जो अनूप सिंह के समय में कई प्रमुख चित्रकार आए, अलग अलग नाम उनके, रुकनुद्दीन, रुकनुद्दीन के अलावा जमील, जो अपने बात जमील उस्ता, उसके अलावा अपन बात कर सकते हैं उस्ता हमीद, उस्ता हमीद, ठीक है, उस्ता अली रजा, ऐसे कई नाम मिलते हैं। राय सिंह के समय कुछ प्रसिद्ध चित्रकार आए, उन चित्रकारों की अपन बात करते हैं। उस्ता कला के प्रमुख चित्रकार किसके समय में? राय सिंह के समय में प्रमुख किसकी बात करनी है? अपने चित्रकारों की बात करनी है। चित्रकार, चित्रकारों में एक का नाम मिलता है अपना रुकनुद्दीन। एक का नाम क्या मिलता है अपना? रुकनुद्दीन। रुकनुद्दीन के बाद में उसके अलावा मिलता है उस्ताद अली रज्जा। उस्ताद क्या नाम मिलता है? अली रज्जा। अली रज्जा के बाद में एक नाम मिलता है उस्ताद हमीद। एक नाम मिलता है आपका उस्ताद हमीद। ये तीन प्रमुख चित्रकारों का वर्णन मिलता है। वैसे तो इसके इतिहास में अनेक चित्रकार आए, लेकिन प्रमुख रूप से आपको तीन मिलेंगे, रुकनुद्दीन, अली रजा, उस्ताद हमीद। प्रारंभ माना जाता है राय सिंह के समय में, लेकिन इस चित्र शैली का स्वर्ण काल, स्वर्ण काल बोले तो इसका सर्वाधिक विकास हुआ, सर्वाधिक चित्र बनाए गए, सर्वाधिक बीकानेर में नहीं, राजस्थान में नहीं, भारत में नहीं, पूरे विश्व में प्रसिद्धि दिलाने वाली ये कला का जो स्वर्ण काल माना जाता है वो राजा अनूप सिंह का समय माना जाता है। किस राजा का समय माना जाता है? अनूप सिंह का समय माना जाता है। अनूप सिंह के समय में क्या हुआ, एक चित्रकार रुकनुद्दीन जिसने बिना रुके, याद रखना रुकनुद्दीन ने बिना रुके, चित्रकार का क्या नाम था? रुकनुद्दीन। रुकनुद्दीन ने बिना रुके अपना एक ग्रंथ था रसिक प्रिया। कौन सा ग्रंथ है? रसिक प्रिया। रसिक प्रिया ग्रंथ पर एक सौ सतासी चित्र बना दिए। रुकनुद्दीन ने रसिक प्रिया ग्रंथ पे कितने चित्र बनाए? एक सौ सतासी चित्रों का चित्रांकन किया अपने किसके द्वारा? अनूप सिंह के समय में रुकनुद्दीन द्वारा रसिक प्रिया पर एक सौ सतासी चित्र बनाए गए।
बीकानेर शैली, बीकानेर शैली का अगर पूछ लिया जाए प्रभाव, किस चित्र शैली का प्रभाव, तो आपको कहीं ना कहीं पता होगा ये कुछ राजस्थान का पश्चिमी भाग है। राजस्थान के पश्चिमी भाग में यहाँ से अपने जिले स्टार्ट होते हैं। सबसे पहले आता है एस जी एन आर, उसके बाद में अपना नाम आ जाता है किसका, बीकानेर। बीकानेर साम्राज्य का कुछ विस्तार की बात करें तो इस तरफ अपना एक शैली थी, कौन सी शैली, पंजाबी शैली। कौन सी शैली, पंजाबी शैली। पंजाबी शैली के अलावा इस तरफ अपना कौन सा प्रभाव पड़ा, मुगल प्रभाव। मुगल प्रभाव का सर्वाधिक अगर पूछ ले ज्यादा प्रभाव किस शैली पर पड़ा, जयपुर शैली पर पड़ा। किस शैली पर, जयपुर। और पूरा का पूरा दक्षिणी प्रभाव भी पड़ा, क्योंकि ये बीकानेर शैली, राव बीका किसके पुत्र थे, राव जोधा के, यानी जोधपुर मारवाड़ शैली का प्रभाव। और मारवाड़ शैली पर किसका प्रभाव पड़ा था, अपने पश्चिमी, अपने गुजरातरा, गुजरातरा के अलावा महाराष्ट्र, इन शैलियों का मिश्रण। अभी अपन बात क्या कर सकते हैं, बीकानेर शैली पर किन किन शैलियों का प्रभाव पड़ा। एक तो जो दक्षिण में जो शैलियां थी, कौन सी शैली, दक्षिणी शैली। दक्षिणी शैली के अलावा कौन सा प्रभाव पड़ा, मुगल। मुगल प्रभाव के अलावा किस शैली का प्रभाव पड़ा, पंजाबी शैली। किस शैली का प्रभाव पड़ा, पंजाबी शैली का प्रभाव पड़ा। याद रख लेना, मुगल प्रभाव सर्वाधिक किस जो भी है शैली पर, किस चित्र शैली पर पड़ा, वो जयपुर चित्र शैली पर सर्वाधिक मुगल प्रभाव पड़ा था। आपको नाम पता है मानसिंह। मानसिंह के समय में जयपुर के अंदर सर्वाधिक मुगलों का जो वहीं पर ही था, ठीक है, प्रभाव। अभी अपनों ने क्या जानना है, इस उस्ता कला के प्रमुख जो चित्रकार जिसने इसको फेमस दिलाई, दो चित्रकारों के नाम मिलते हैं। सबसे पहला बात करते हैं प्रमुख चित्रकार जिसने इसको क्या दिलाई, प्रसिद्धि। जिसने इसको क्या दिलाई, प्रसिद्धि, यानी इसे क्या बनाया, लोकप्रिय। इसको लोकप्रिय बनाने वाले एक चित्रकार का नाम, जिसका क्या नाम मिलता है अपना, हिसामुद्दीन उस्ता। चित्रकार का क्या नाम मिलता है, हिसामुद्दीन उस्ता। ये हिसामुद्दीन उस्ता ने इतनी बढ़िया तरीके से कलाकारी की, उसे 1986 के अंदर क्या है, पद्मश्री अवार्ड से नवाबा के नवाजा गया, पद्मश्री अवार्ड दिया गया। कब दिया गया, 1986 में। वर्तमान पूछ लिया जाए, वर्तमान इस उस्ता कला का प्रमुख चित्रकार कौन है, तो हिसामुद्दीन उस्ता का एक क्या था, पौत्र। हिसामुद्दीन उस्ता का एक क्या था, पौत्र, उसका पोता। पौत्र का क्या नाम, आज आप हिस्सा मांगते हो तो किसमें मांगते हो, जमीन में। हिस्सा किसमें मांगते हो, जमीन में। जमीन से आप बात याद कर लोगे, प्रमुख वर्तमान जो चित्रकार है उसका क्या नाम है, जमील उस्ता, उस्ताद जमील उस्ता। ये अपनी उस्ता कला की बात आती है। साथ साथ में मथेरन, एक मथेरन कला भी मैं आपको बताई थी मैंने, जैन परिवार के द्वारा वो मथेरन कला, वही क्या है भी अपने देवी देवताओं के जो भित्ति चित्र होते हैं, भित्ति चित्रों के अंदर क्या है, अपने कलरों का, रंगों का जो प्रयोग किया जाता है वो अपनी मथेरन कला है। मथेरन कला से मिलती जुलती एक थेवा कला भी आपने सुनी होगी, वो थेवा कला अपन आगे बात करेंगे, प्रतापगढ़ की थेवा कला प्रसिद्ध है। तो आज अपन ने बीकानेर शैली कहीं ना कहीं कंप्लीट कर चुके हैं अपने बीकानेर शैली।
याद रखना, बीकानेर शैली का प्रारंभ तो हुआ राय सिंह के समय में, लेकिन इसका गोल्डन जो टाइम है, स्वर्ण काल है, वो माना जाता है महाराजा अनूप सिंह का समय में। प्रमुख रूप से जो चित्रकार थे, जो इसको लोकप्रिय बनाने वाला कौन था? हिसामुद्दीन उस्ता। वर्तमान उसका पुत्र कौन था? हिस्सा किसमें मांगते हो? जमीन में। जमीन से आप याद रखना जमील उस्ता, जमील उस्ता। बीकानेर शैली के बाद में आपकी जो नेक्स्ट जो चित्र शैली आती है, कहीं ना कहीं एक चित्र शैली का नाम उठता है जैसलमेर शैली। कौन सी शैली? जैसलमेर शैली। बीकानेर से नीचे की साइड, दक्षिणी साइड में एक जैसलमेर साम्राज्य, एक काफी विस्तृत एक मरुस्थलीय जो बात करते हैं क्षेत्र जैसलमेर, एकमात्र ऐसी शैली जिस पर किसी भी शैली का कोई क्या नहीं प्रभाव, प्रभाव नहीं पड़ा, कोई भी प्रभाव नहीं पड़ा, वो अपनी कौन सी शैली है? जैसलमेर। जैसलमेर के अंदर कौन जाना चाहे? चारों तरफ से जितने भी अपने विश्व से मान लो, अपने भारत के अलग अलग कोनों से मान लो, कोई भी राजा आता, कोई भी व्यक्ति आता, तो कौन इस प्यास वाले एरिया के अंदर, मरुस्थलीय भूमि के अंदर कौन जाना चाहे? जो भाटी शासक थे वही पहुंचे थे जैसलमेर के क्षेत्र के अंदर है। भी आपने याद रखना, मोस्ट इंपोर्टेंट के अंदर भी एक ऐसी शैली जिस पर किसी भी चित्र शैली का कोई प्रभाव नहीं पड़ा, जिस पर किसी भी चित्र शैली का कोई प्रभाव नहीं पड़ा, वो अपनी कौन सी है? जैसलमेर। जैसलमेर में तो जाने वाले अपने भाटी शासक ही थे ताकि उनको कोई परेशान ना कर सके। भाटी शासकों में बात करें, इसका संरक्षण करने वाला, इसकी बचत, इसका संरक्षण करने वाले जो प्रमुख जो नाम मिलते हैं भाटी शासकों में, एक तो नाम मिलता है अपना मूल राज भाटी। क्या नाम मिलता है? मूल राज भाटी। मूलराज भाटी के अलावा आपको नाम मिलेगा हर राय भाटी। मूलराज भाटी के अलावा आपको क्या मिलेगा? हरराय भाटी। और तीसरा नाम मिलेगा आपको अखे सिंह। तीसरा नाम क्या मिलेगा आपको? अखे सिंह भाटी। ऐसी शैली जिस पर किसी भी शैली का प्रभाव नहीं पड़ा, कौन सी? जैसलमेर। संरक्षण करने वाले तीन व्यक्ति, मूलराज भाटी, हरराय भाटी और अखे सिंह। उसके अलावा इसमें जो प्रमुख चित्र मिला वो मिला अपने एक जैसलमेर का एक क्षेत्र पड़ता है लोद्रवा। कौन सा क्षेत्र पड़ता है? लोद्रवा। और लोद्रवा की राजकुमारी थी जिसका क्या नाम था? मूमल। जिसका क्या नाम था? मूमल। प्रमुख रूप से इस लोद्रवा की राजकुमारी मूमल का चित्र देखने को मिलता है। मूमल प्लस में कहीं ना कहीं इसका एक प्रेमी, प्रेमी का क्या नाम था? महेंद्र। इसके प्रेमी का क्या नाम था? महेंद्र। आपने नाम सुने होंगे हीर रांझा लैला मजनू, जो भी आपने प्रेमी जोड़ों का नाम सुना होगा। उसी प्रकार जैसलमेर क्षेत्र के अंदर भी एक प्रेम कहानी प्रसिद्ध है, वो आपकी लोद्रवा की राजकुमारी मूमल और महेंद्र की, और उनके आपको चित्र वहां पर अंकित मिलेंगे आपको जैसलमेर क्षेत्र के अंदर है। इस चित्र शैली पर किसी भी चित्र शैली का प्रभाव नहीं पड़ा।
जैसलमेर शैली के बाद अपनी नेक्स्ट जो शैली है उस शैली का नाम आपको मिलता है अजमेर शैली। क्या नाम मिलता है आपको? अजमेर शैली। अजमेर शैली पर कहीं ना कहीं प्रभाव पड़ा किस शैली का? मारवाड़ शैली का प्रभाव। किस शैली का प्रभाव पड़ा? मारवाड़ शैली का प्रभाव पड़ा। राजस्थानी शैली, मारवाड़ शैली के अलावा अपन क्या बोलते हैं? राजस्थानी शैली का प्रभाव पड़ा किस राज्य पर? अजमेर शैली पर। किस शैली पर प्रभाव पड़ा? अजमेर शैली पर। मारवाड़ शैली, राजस्थानी शैली का प्रभाव पड़ा, कहीं ना कहीं जैन शैली का भी प्रभाव पड़ा। ये अजमेर शैली पर जो प्रभाव देखने को मिलता, आज आप ज्यादातर अगर अजमेर में जाते हो तो आपको कहीं ना कहीं जो मस्जिद के नाम सुनता है, मस्जिद के अलावा जहां पर ज्यादातर अपने प्रभाव रहा था किसका? मुगलों का। किसका प्रभाव रहा था? मुगलों का। मुगलों के आगमन पर अजमेर शैली में कौन सा प्रभाव पड़ा? मुगल प्रभाव। किसके आगमन पर है? मुगलों के आगमन पर। मुगल सत्ता का जब आगमन हुआ, जब अजमेर शैली पर किसका प्रभाव पड़ा? मुगल प्रभाव। अजमेर से एक नाम और बनता है अजीत सिंह। अजमेर से एक नाम कौन सा मिलता है? अजीत सिंह। और अजीत सिंह के समय मैंने बताया ना मारवाड़, मारवाड़ की जो प्रमुख जोधपुर, जोधपुर को अपन क्या बोलते हैं? मारवाड़। अजीत सिंह के समय अजमेर शैली पर जो भी है किस शैली का प्रभाव पड़ा? जोधपुर शैली का। किस शैली का प्रभाव पड़ा? जोधपुर शैली का प्रभाव पड़ा। अजमेर शैली के ऊपर जोधपुर शैली का प्रभाव मिला पाया जाता है। ठीक है, ये आपकी अजमेर शैली। अजमेर शैली के अलावा इसके अंदर जो मैंने आपको बताया प्रमुख प्रमुख रूप से जितनी भी शैलियां उनकी प्रमुख जो विशेषताएं हैं जो आपसे सर्वाधिक पूछी जाती है, मोस्ट इंपॉर्टेंट को आप ज्यादातर स्टूडेंट कहते हैं सर मोस्ट मोस्ट बता दो, भाई जितना भी मैटर करवाया सभी मोस्ट होता है, लेकिन उसके अलावा कुछ और भी ज्यादा है वो अपन एक इंडेक्स के माध्यम से उसको कवर कर लेंगे। अजमेर के बाद में आपकी एक शैली बचती है, कौन सी शैली? नागौर शैली। कौन सी शैली? नागौर शैली। नागौर से आपको कहीं ना कहीं नाग राजा का याद आती होगी, कहीं ना कहीं सांप की याद आती है। नाग को देखते अपने क्या कहते हैं? बक्स दो। क्या कर दो? बक्स दो। बक्स से याद रखना आपने बख्त सिंह। बख्त से आपने क्या रखना है? बख्त सिंह। नागौर शैली का जो विकास हुआ, जो प्रारंभ हुआ, वो किस राजा के समय में हुआ? बख्त सिंह। नागौर का नाम सुनते ही बख्श, बख्श दो यानी बख्त सिंह। एक मुख्य विशेषता इसकी क्या है? कलरों का कैसा प्रयोग किया गया। सभी के सभी शैलियों में मैंने रंग छोड़ी है, महिलाओं की विशेषताएं छोड़ी है, पुरुषों की विशेषताएं छोड़ी है। कहीं ना कहीं इसके बारे में अपन बात करते हैं। सांप ज्यादातर आपको पिक्चराइजेशन के आधार पर ब्लैक कलर का ही दिखाई देता होगा। ब्लैक कलर की बात करें तो किस प्रकार के रंगों का प्रयोग, ब्लैक कलर को बुझा हुआ रंग बोला जाता है, तो सर्वाधिक भुजे हुए रंगों का प्रयोग, भुजे हुए रंगों का प्रयोग किस चित्र शैली में किया गया है? नागौर शैली में। और उसके अलावा भी आपने एक प्रमुख चित्र मिलता है तैराकी करते हुए महिला का चित्र। कैसा चित्र है? तैराकी करते हुए महिला का चित्र किस चित्र शैली में मिलता है? तो आप क्या बताओगे? नागौर शैली में मिलता है। किस चित्र शैली में मिलता है? नागौर चित्र शैली में तैराकी करते हुए महिला का चित्र मिलता है अपने नागौर शैली में। प्रारंभ किस राजा के समय में? बख्त सिंह के समय में। किसका चित्र बनता है? तैराकी करते हुए महिला का चित्र। कैसे रंगों का प्रयोग किया गया? भुजे हुए। अगर सुनहरे रंगों का प्रयोग की बात आ जाए तो वो आपका अजमेर। मैंने अभी आपको लिखवाया नहीं क्योंकि एक इंडेक्स में एक तो उनके रंग, एक उनके वृक्ष, वृक्ष के अलावा जो महिलाओं की विशेषताएं, उनकी आंखें और पुरुषों की विशेषताएं एक साथ में अपन कवर कर लेंगे, अपनों को कंफ्यूज होने की जरूरत नहीं है। और आपका मारवाड़ जो शैली है वो कंप्लीट हुआ। नेक्स्ट चैप्टर में अपने स्टार्ट करेंगे जो अपना ढूंढाड़ और हाड़ौती शैली। आज के लिए इतना काफी है। धन्यवाद दोस्तों।